अब हमारा अगला कॉन्सेप्ट वीडियो है oral contraception and surgical methods. तो ओरल कॉन्ट्रसेप्शन क्या होता है? ओरल मतलब हम जो दवाइयाँ लेते हैं, कॉन्ट्रसेप्शन यानी हम प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करने के लिए जो दवाइयाँ ले रहे हैं वो ओरल कॉन्ट्रसेप्शन होंगे। तो ओरल कॉन्ट्रसेप्शन में आ जाएंगी कॉन्ट्रसेप्टिव पिल्स, और जो पिल्स होती हैं ये कॉम्बिनेशन होती है प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन के। और ये कैसे ली जाती है? इनका ओरल एडमिनिस्ट्रेशन होता है स्मॉल डोजेज में, मतलब थोड़े-थोड़े टैबलेट्स लिए जाते हैं जिस तरह से उनका प्रिस्क्रिप्शन होता है। अब ये करेंगे क्या? ये इनहिबिट करते हैं यानी रोकते हैं ओव्यूलेशन को और साथ ही साथ इम्प्लांटेशन को, ताकि प्रेगनेंसी ना कॉज हो। तो जो ये ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स हैं इनको लेने का एक प्रोसीजर है, एक तरीका है लेने का, वो क्या है चलिए डिस्कस कर लेते हैं। तो जो पिल्स हैं उनको लिया जाता है daily for a period of 21 days, मतलब 21 दिन तक लगातार इन पिल्स को लेना होता है। और शुरुआत कब करनी होती है? Within the first 5 days of menstrual cycle, मतलब जब मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट होती है उसके 5 दिन के अंदर अंदर इनको स्टार्ट करते हैं और 21 दिन तक लगातार लेते हैं। उसके बाद एक गैप करते हैं 7 दिनों का, जिस टाइम पे मेंस्ट्रुएशन दोबारा आकर करता है, और वापस से ही सेम पैटर्न ये रिपीट होता चला जाता है। कब तक? जब तक फीमेल को कंसेप्शन नहीं चाहिए, जब तक उसको प्रेगनेंसी नहीं चाहिए। ये एक नॉन हार्मोनल पिल है सहेली, और इसके साइड इफेक्ट्स कम होते हैं कंपैरेटिवली बाकी सारे ओरल कॉन्ट्रसेप्टिव पिल्स के कंपैरिजन में। आपकी स्क्रीन पे जो आपको इमेज दिख रहा है वो इम्प्लांट्स का इमेज है। ये जो इम्प्लांट्स हैं ये सिमिलर ही होते हैं कॉन्ट्रसेप्टिव पिल्स के, और इसके अंदर भी हॉर्मोन्स होते हैं, कभी प्रोजेस्टेरॉन अकेला या फिर प्रोजेस्टेरॉन का कॉम्बिनेशन एस्ट्रोजन के साथ। इसको करते क्या है, सबडर्मल इम्प्लांट का मतलब है कि वो स्किन के अंदर इम्प्लांट किए जाते हैं और इनका भी फंक्शन सेम ही है, वो प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करते हैं। जिन कॉन्ट्रसेप्टिव पिल्स के बारे में हमने सीखा, इसके अलावा भी कुछ इमरजेंसी कॉन्ट्रसेप्टिव पिल्स आती हैं जो ली जाती है विद इन 72 आवर्स, 72 घंटों के अंदर अंदर इनको लिया जाता है, अवॉइड करने के लिए प्रेगनेंसी को रेप या फिर अनप्रोटेक्टेड कॉइटस के केस में। अब हम आगे बढ़ते हैं Surgical Methods की तरफ, जिसमें जो स्टरलाइजेशन है ये एक परमानेंट मेथड है, यानी ये हमेशा के लिए हो जाएगा, आप इसको वापस से रिकॉल नहीं कर सकते हैं। तो जो सर्जिकल इंटरवेंशन है वो कर क्या रहा है, वो ब्लॉक कर देता है गैमीट ट्रांसपोर्ट को ही। अब जब गैमीट ही नहीं ट्रांसपोर्ट होकर आगे की तरफ बढ़ रहा है तो वो प्रिवेंट करता है कॉन्सेप्शन को, यानी कि प्रेगनेंसी का कोई चांस ही नहीं है।
मेल्स के केस में होता है वैसेक्टोमी, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है कि जो वास डिफरेंस है इसको सबसे पहले कट किया गया है और फिर टाई कर दिया गया है, तो जो स्पर्म्स रिलीज होंगे वो आगे की तरफ पहुंचेंगे ही नहीं, तो प्रेगनेंसी का कोई चांस ही नहीं है। सिमिलरली फीमेल्स के केस में भी एक Surgical Method होता है जिसको हम बोलते हैं ट्यूबेक्टोमी। तो जैसे यहाँ पर वास डेफरेंस को कट करके टाई कर रहे थे, सिमिलरली फीमेल्स के केस में फेलोपियन ट्यूब को कट करते हैं और टाई कर देते हैं। अगेन जब ओवम आगे की तरफ ही नहीं बढ़ेगा तो फर्टिलाइजेशन ही नहीं होगा, अगेन प्रेगनेंसी का कोई चांस ही नहीं है। याद करने के लिए आप ध्यान रखें कि जो वैसेक्टोमी है वो वास डेफरेंस से मिलता जुलता नाम है, तो वैसेक्टोमी मेल्स के केस में देखा जाता है, और फेलोपियन ट्यूब में ट्यूब जो है वो ट्यूबेक्टोमी से मिलता जुलता है, तो ये फीमेल्स के केस में देखा जाता है। और याद रखें ये दोनों ही परमानेंट मेथड्स हैं कॉन्ट्रसेप्शन के।